काट्रीन के फिन दिनों की बहन नताशा की वेडिंग प्लान को लेकर काफी बिजी है और शेसे वेडि़ी क्लोसली इंवॉल्फ इन प्लानिंग एवरीथिंग स्टार्टिंग फॉम् दिरेक्टर अपूर्वा लाकिया के फोन से उनके near and dear ones को उनकी शादी की खबर देते हुए message किया as a prank on the director. इस वजे से विल लाकिया started getting congratulatory messages, that's when PC and Ram Charan reveals their prank to him. बिपाशा वासो इन दिनों मुंबाई के मद आइलेंड एरिया में उनकी upcoming horror film Creature 3D की shooting कर रही है and the drive to and from this area is very long and hectic and the travel is taking a toll on pips. sources की माने तो Amisha Patel is being pampered by her Desi Magic co-star Sahil Shroff on the sets of their upcoming film. Apparently, जब Amisha एक shot देने के बाद उनके रूम में गई तो वाहा उनके लिए एक soft toy और bouquet of flowers बेट कर रहे थे which was planned by Sahil and Amisha was very touched by this gesture. Film Rockstar के बाद Nargis Vakri almost 2 साल तक उनकी दूसरी फिल्म का इंतिसार कर रही थी और अब उनके पास कई फिल्में एक साथ आ गई है Nargis जो कि इस वक्त उनकी upcoming film Madras Cafe के promotions में busy है He's also started shooting for May Tera Hero with Varun Dhawan और इसके बाद Nargis will join the team of Shaukeen Remake for a month-long schedule. Sunakshi Sinha Peeta के new advertisement में feature कर रही है where she is urging her fans to adopt homeless cats and dogs. इस camping को support करते होई Sunakshi ने कहा every time someone buys a dog or cat from a breeder or pet store a homeless animal roaming the streets or waiting in an animal shelter loses a chance at a home and a good life. अभिशेक बच्चन उनकी film दोस्ताना 2 के शुरू होने का बेसबरी से इंतजार कर रहे है अभिशेक के माने तो इस फिल्म की shooting नवेंबर से शुरू की जाएगी रक्षा बंधन के मौके पर आक्रिस मंदरा बेदी ने लांच किया special राखी ओफर मीडिया से इंटराइक करते हुए मंदरा ने बताया कि किस दरा वो रक्षा बंधन का त्योहार मनाय करती है my brother went away for this trip out of the country to Columbo and it was around Rafi and when he came back from the trip he came back with this, this beautiful new shoes, he brought me a pair of new new running shoes and a watch for Rafi and spent all of it allowance, you know, buying me this Rafi present and that's when I really realized my brother truly, truly loves Zoo मुंबाई की एक इंग्लिश जेली की माने तो एश्वर्या राइ बच्चन ने उनके फ्रेंड संजे लीला भंसाली की फिल्म राम लीला के एक स्पेशल डांस नंबर के लिए अपनी हामी भर दी है एश्वर्या विल बी शूटिंग फॉर 10 डेज और इस सॉंग की शूटिंग 26 अगस से शुरू की जाएगी सैफ अली खान और काट्रीना कैफ डिरेक्टर कभीर खान की अपकमिंग थ्रिलर की शूटिंग सीरिया लेबिनॉन बॉर्डर के पास करने वाले है जिस जगा को वार जोन भी डेक्लेर किया गया है विसे ये फर्स बॉलिवुड फिल्म है जिसकी शूटिंग इस कॉनफलिक्ट रिजिड एरिया में की जा रही है ख़बर आई दिये कि अक्षे कमार करन जोहर के साथ मिलकर एक आक्शन फिल्म प्रिडूस करेंगे और कहा जा रहा है कि ये एक टू हीरो फिल्म होगी और इस फिल्म में अक्षे के साथ नजर आएंगे अर्चन कपूर जिन्हें इस फिल्म की स्क्रिप्ट काफी पसंद आई है ख़बर मिली है कि सूरज पंचोली और आतिया शेटी की फिल्म हीरो रीमेक के लिए गोविंदा और वेटरन आक्टर विनोथ खन्ना को रोपिन कर लिया गया है इस फिल्म को निखिल अद्वानी डिरेक्ट कर रहे है विवेक अबरोई की अपकमिंग फिल्म ग्राइन मस्ती में टीवी अक्रिस करिश्मा तन्ना नजरारी है और कहा जाता है कि विवेक करिश्मा के काम से इतने इंप्रेस हुए कि उनकी रेकेमेंडेशन पर करिश्मा को इस फिल्म के लिए कास्ट किया गया बॉलिवूर आक्टरेज मदू जो की आजकल फिल्मों में कम ही नजराती है अब अपना कमबैक करने की तयारी कर रही है मदू हमें एक प्ले करती नजराएंगी जिसका टाइजल है दो वर्डिक्ट प्राची देशाई एक एंजियो की न्यू कैमपेंग छूने दवासवान को सपोर्ट करती दिखी जिसके जरिये पांच हजार बच्चों को फ्री एडुकेशन दी जाएगी प्राची ने इस एंजियो को विजिट किया और वो बच्चों के साथ काफी क्वालिटी टाइम स्पेंड करती नजर आए